अतिशयोक्ति होगा, चौदह में तो बीजेपी एक सीट जीता था, एक सीट, आठ सीट जीता, एक बड़ा ग्रोथ हुई उन्नीस तक, चौदह से उन्नीस तक।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी की व्यक्तित्व, उनकी नीति को उड़ीसा ने पसंद किया। देखो, मैं ये अस्पलना कभी नहीं कर पाऊंगा कि मेरे कारण उड़ीसा में बीजेपी बनी है।
हम्म।
बीजेपी अस्सी के बाद उड़ीसा में बनी, उसके पहले जनसंघ भी था, हाँ छोटी ताकत था, लेकिन बीजेपी के एक क्वांटम ग्रोथ हुई, सब्सटेंशियल जंप हुई चौदह के बाद।
हम्म। हम्म।
उसमें मूल कारण है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की विश्वसनीयता, प्रधानमंत्री जी की क्रेडिबिलिटी, उनके ऊपर उड़िया लोगों का भरोसा, उसके साथ हमारी जो ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी रही उसमें जुड़ी। लेकिन आज हम इसके कारण हमने चौदह में जब देश ने पूरा भरोसा किया, उस समय में भरोसा नहीं कर पाया। हम तीन नंबर की पार्टी थे चौदह में भी, उन्नीस आते आते हम लोग प्रभावशाली दो नंबर की पार्टी बन गए।
हम्म। हम्म।
हमारी वोट की फासला एक नंबर पार्टी और तीन नंबर पार्टी में पच्चीस परसेंट की होती थी।
पर वो कांग्रेस का वोट बैंक आपको मिला, कांग्रेस का वोट शेयर आपको मिला?
मैं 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 उसकी शब्दावली लोगों का मोदी की वोट बैंक बन गया।
हम्म।
ऐसे किसी से हमने उधार नहीं लिया, लोगों ने भरोसा किया कि मोदी ही हमको डिलीवरी कर। देखिए, हमारी परंपरा में जब कभी विपत्ति होती है ना, उस समय में तू तू मैं मैं नहीं होती है। उस दिन सबकी इच्छा था, मैं तो सुबह से था वहाँ, सबकी कोशिश थी कि भाई लोग जो हताहत हुए हैं उनको कैसे रेस्क्यू करें, उनको कैसे हॉस्पिटल पहुंचाएं, दुर्भाग्य से जिनकी ज़िंदगी चली गई उनकी परिजनों को कैसे सांत्वना दे, उनको कैसे संभाल के घर पहुंचाए उनकी मृतक शरीर को, ये सब कोशिश चल रही थी। उस समय में कुछ लोग राजनीति तो अपने तरीके से करना चाहते थे, लेकिन सामूहिक रोगों में जो पीड़ित लोग थे और जो स्थानीय लोग थे, दोनों ने उस राजनीति की पंजे में नहीं आए।
हम्म।
लोगों ने उसमें धैर्य से जो व्यवस्था चल रही थी, वो राज्य सरकार की द्वारा जो व्यवस्था थी या जो केंद्र सरकार की द्वारा व्यवस्था थी, यार सबसे तो ऊपर वहाँ की व्यवस्था तो संभाली थी नागरिकों ने, लोगों ने संभाली थी।
हम्म। हम्म।
ये हमारे देश की मूल परंपरा है। और वहाँ के मुख्यमंत्री भी आए थे, अन्य राज्यों के नेता भी आए थे, ममता जी भी आई थी, स्वयं प्रधानमंत्री उसी दिन पहुंचे थे, हॉस्पिटल भी गए, लोगों को मिले, प्रत्यक्ष घटना के कारण तक समझने का कोशिश उसी क्षण में कोशिश की, तो उसकी अपना एक भरोसा और विश्वसनीयता तो बनती है ना।
हम्म। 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 हम्म।
उसमें से कुछ लोगों को राजनीति नहीं करना था, कुछ लोगों ने किया।
हम्म।
नहीं, नहीं, हम तो जन जागरण पे निकल चुके हैं।
हम्म।
बीजेपी तो प्रति महीने में जन जागरण में जाती है और अभी जून महीने में हमारी सरकार को जब 9 साल पूरी हुई, देश भर में एक व्यापक जनसंपर्क नागरिकों तक पहुंचने का किया गया।
हम्म। हम्म।
उसमें भी उड़ीसा में भी हमने उसको सफलता के साथ किए। बाकी चुनाव मैंने भी सुना हूँ, चुनाव वो थोड़ा अर्ली कराना चाहते हैं, लेकिन देखते हैं क्या होगा। इलेक्शन कमीशन नहीं चाहते, इलेक्शन कमीशन तो हम तो यूनिफाइड चुनाव हो, एक समय में देश की सारे चुनाव हो जाए इकट्ठा, उसकी तो हिमायतकार भारतीय जनता पार्टी करती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए हमारा विश्वास है। और उड़ीसा जैसे राज्य में आ, कम अंतराल में दो दो बार चुनाव करना उड़ीसा के नागरिकों के हित में नहीं है।
हम्म। हम्म।
आफ्टर ऑल पैसा खर्चा तो होगा, देश राज्य की खर्चा होगा, टैक्स पेयर की पैसा खर्चा होगा।
हम्म।
3 महीने के बाद वो तो चुनाव क्यों अलग क्यों कराएगा, नहीं करने चाहिए।
हम्म।
देखेंगे क्या होता है। देखिए, मैं बीजेपी से बचपन से जुड़ा हूँ।
हम्म।
मैं बीजेपी को दो दृष्टि से देखता हूँ। बीजेपी एक राजनीतिक पार्टी केवल नहीं है, एक सामाजिक आंदोलन है। आज दुनिया की सबसे प्रभावी प्रभावशाली सामाजिक और राजनीतिक संगठन की रूप ले चुकी है। हम आज देश के हर एक गांव में है। हमारे नेतृत्व की स्वीकृति आज भारत की सर्वाधिक लोगों के अंदर है। क्या ये सभी जगह पे वोट कन्वर्टेबिलिटी पे हो पा रहा है? शायद नहीं हो पा रहा है। इसका अर्थ नहीं कि बीजेपी की फुटप्रिंट यहाँ है, वहाँ नहीं है, वहाँ घट चढ़ गया, वहाँ घट गया, ऐसा नहीं है। भारत की 6 लाख गाँव में बीजेपी है और मैं दायित्व के साथ कह सकता हूँ।
हम्म।
बाकी दूसरा रहा वोट जीतना, मैं बहुत भविष्य वक्ता तो नहीं हूँ और हमारी पूरा कन्विक्शन के साथ तो है, हम तीसरी बार सरकार मोदी जी का ही बनेगा।
हम्म।
लेकिन पिछले 2 चुनाव को अगर मैं एक पब्लिक पॉलिसी और पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट के नाते में एनालिसिस करता हूँ, ना 14 में ना 19 में जिस qualitative victory Bharatiya Janata party और एनडीए की प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हुआ, हमारी कोई ओपोनेंट को, कोई राजनीतिक पंडितों को यह आकलन नहीं थी।
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, एक कन्वेंशन था कि भाई दिल्ली में रह के ही राजनीति चलती है।
हम्म।
14 के पहले वो दिल्ली में रात को नहीं रहते थे। देश ने भरोसा किया। देखो, आइडिया को भरोसा लोग करते हैं, वाणी को लोग भरोसा करते हैं।
हम्म।
आज देश की सबसे भरोसेमंद व्यक्तित्व का नाम है नरेंद्र मोदी जी। वो हमारे प्रधानमंत्री हैं और हमें कोई रत्ती भर भी संदेह नहीं है, जब कभी देश में आम चुनाव होगा लोकसभा के लिए, भारत की सभी इलाका प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व को स्वीकृति देकर पिछले बार से ज़्यादा वोट देगा।
हम्म।
देखिए, गठबंधन कहाँ हुआ, ये तो रिएक्शन ही हुआ ना। मोदी जी को गाली देना अगर गठबंधन की philosophy हो तो काम नहीं करने वाला है।
नहीं, गाली सिर्फ नहीं है ना, हटाने के लिए बना।
तो हटाना ही तो, हटाना का आधार क्या है? कोई प्रोग्राम है क्या? कोई अल्टरनेटिव आइडिया है क्या? इन सभी के हाथों में उन राज्यों में दायित्व लंबे समय तक था। कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में इस देश में लंबे तम-, त-, समय तक शासन व्यवस्था चली, पीढ़ी दर पीढ़ी चली। इस देश की हालत क्या करके उन्होंने छोड़ के गया था। तो इसीलिए लोग, लोग इन, इनके मन में एक अहंकार है, हम बड़े परिवार के, बड़े खानदान की है और कोई आ ही सकता है कैसे, इसलिए हटाओ उसको। क्यों? क्यों हम ही है ना, हमारी, हम सामंतशाही है, हम फ्यूडल है, हमारी समझ ज़्यादा ज़्यादा है। ये तो अंग्रेजों ने ही कहा था। स्मिता जी, अगर हम ऐसे करते तो ये प्रश्न आप ही के स्टूडियो में आप मेरे को पूछते क्या? माने पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की कई एक, अ, कांग्रेस पार्टी के लिए, गांधी परिवार के लिए एक अलग भाषा है क्या? आपने गाली दिया, आपने एक जाति को, पिछड़ा जाति को देश में गाली दिया, सब एक्स कम्युनिटी के लोग चोर होते हैं। न्यायपालिका ने आपको सजा सुनाई, न्यायपालिका अपेक्षा कर रहा था आप शर्मिंदसार होंगे, आप थोड़ा माफी मांगोगे, आप आपके घमंड से उतरे नहीं। आप ही ने कानून बनाया था कि जो लोग गुनहगार होंगे उनको दायित्व से मुक्त होना पड़ेगा ही। वो लोग भूले नहीं है कि दिल्ली की प्रेस क्लब ने आपने आप ही की सरकार के द्वारा लाई गई ऑर्डिनेंस को नॉनसेंस कह के आपके प्रधानमंत्री जब विदेश में थे आपने गाली दिया था, उसको फाड़ा था। उसी आपको पता नहीं था, दिन एक दिन आपके अहंकार आपको बेदखल कर देगी उस नीति के कारण। अहंकारी कौन है? देखिए, एक, अ, देश भर में कहावत है, जब, अ, बाघ बूढ़ा हो जाता है, टाइगर बूढ़ा हो जाता है, एक कंकड़ लेके नदी किनारे बैठता है जाके कि भाई मेरे पास आओ, मैं स्नेह करूंगा, मैं प्यार की दुकान चलाऊंगा, मोहब्बत की दुकान चलाऊंगा, जो मेरे पास आएगा मैं उसको कंकड़ दूंगा। कोई नहीं मानता है। इस देश में मैं हर एक गांव की एक एक कहानी कह सकता हूँ। क्या दिल्ली ने 1984 की दंगा को भूला है? उनकी राज में जो जो घटनाएं हुई हैं उन्हीं के द्वारा, क्या बोफोर्स कांड को इस देश ने भूला है? आप जब जिम्मेवारी में थे तब आपने क्या कहा था? जब बड़े पेड़ गिरता है धरती हिलता है, ने लोगों को मरने दिया आपने। देश में भाईचारा को खत्म करना, विकास ना करते हुए संकीर्णता से आप गरीबी को बढ़ाना और उसी में आपकी राजनीतिक रोटी सेकना, ये आपकी नीति रही। उसमें लोगों ने आपको अस्वीकार किया है। आज देश में लोग पॉल-, politics और परफॉर्मेंस पे विश्वास करते हैं, जो काम करता है उसी को भरोसा करते हैं। सिर्फ बीजेपी का बारे में मैं नहीं कहूँगा।
आप जीते तो ईवीएम सही है, आप हारो तो ईवीएम नकली है, ये क्या तर्क है?
हम्म।
आप कंप्यूटर की बात कहो कि, कि भाई आप आपके पिताजी का नाम कहोगे। आज हम डिजिटल इकोनॉमी, आप तो नारा ही दिए थे, कंप्यूटरीकरण आपने नारा दिया था, आपने कुछ नहीं किया। आज हमने डीबीटी यूज करके लाखों करोड़ रुपया गरीबों के लिए बचाया और फिर री इन्वेस्ट किया। 10 लाख करोड़ रुपया की कैपेक्स इसी साल मोदी सरकार कर रही है उस बचत के कारण। आप चुनाव हारोगे तो इलेक्शन कमीशन को गाली दोगे। देखिए, मणिपुर में जो घटना हुई, मैं उसको वो चिंताजनक विषय, वो नहीं होनी चाहिए था, इसमें से कोई, उसमें उसको स्वीकार करने में कोई द्विधा नहीं है। लेकिन मैं अगर आपको मैं याद दिलाऊं, पूर्वोत्तर राज्य में, पूर्वोत्तर राज्य में और बिहार जैसे राज्यों में लंबे समय तक विभिन्न कारणों से सामाजिक तनाव बना रहा, लेकिन धीरे-धीरे सारे की समाधान की ओर हम बढ़ चुके हैं, समाधान हो चुका है। लेकिन जो सामाजिक बनावट के अंदर कुछ फॉल्ट लाइन है, ये सिर्फ निकट की फॉल्ट लाइन नहीं है, कुछ फॉल्ट लाइन तो सदियों का है।
हम्म। हम्म।
ये कभी-कभी कुछ छोटे से चिंगारी एक बड़ा रूप ले लेता है। अभी तो मणिपुर को अगर मैं घटना करके करूं तो उसकी चिंता करते हुए मैं कहूं, मैं इसको कोई जस्टिफिकेशन नहीं कर सकता हूं, लेकिन जो रिकॉर्ड्स आप लोगों ने दिखाई है उसमें से हमने तो उसकी भरपूर चिंता किया, ये नहीं होनी चाहिए था।
हम्म।
कि पार्लियामेंट के दोनों सदनों में कौन डर रहा है ये रोज दिख रहा है। सरकार सारा विषय के लिए चर्चा के अंदर तैयारी रखती है। कल भी मैंने राज्यसभा में बैठा था, चेयरमैन महोदय ने स्पष्ट रूप में कहा आपकी किसी भी विषय पे सरकार की ओर से रूल आधारित एक चर्चा, सरकार सहमत है, आप रूल आधारित चर्चा करो। ये कोई बाजार नहीं है, कोई हाट नहीं है कि भाई मैं आया, मैं जो जोर से कहूँगा वो नीति बन जाएगा। लोकसभा हो या राज्यसभा चलने के लिए रूल बुक है।
हम्म।
रूल बुक के आधार पे कौन प्रश्न उठा सकता है, किस किस विषय पे प्रश्न उठाया जा सकता है और उत्तर कौन देगा, इसकी व्यवस्था शुरू से ही है, 75 साल से है। और आप कहोगे कि नहीं हमारी सुविधा से उत्तर हो, ऐसा नहीं हो सकता है।
हम्म।
कल मेरा एक व्यक्तिगत अनुभव मैं कहता हूँ, कल मेरे विभाग के शिक्षा विभाग के 4 प्रश्न थे राज्यसभा में, चारों प्रश्नकर्ता उपस्थित थे। एक प्रश्नकर्ता भारतीय जनता पार्टी के थे, उन्होंने प्रश्न पूछा और एक दो लोगों ने सप्लीमेंट्री पूछा, मैंने उत्तर दिया उस डीन के अंदर भी रिकॉर्ड में आया। बाकी 3 प्रश्नकर्ता विपक्ष के मित्र थे, उन्होंने उपस्थित रहते हुए भी प्रश्न नहीं पूछा, मैं तो उत्तर देने के लिए तैयार था। तो इसको क्या कहा जाएगा?
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है।
हम्म।
आप देखो, जगन्नाथ जी को दुनिया जानती है और जगन्नाथ जी भोजन प्रिय है, सब दुनिया जानता है।
हम्म। हम्म।
तो हमारे महाप्रसाद तो जगत प्रसिद्ध है।
हम्म।
जगन्नाथ जी का प्रसाद जिसमें से जो उसी वही है उड़िया व्यंजन।
हम्म।
हम चावल खाते हैं, दाल, हमारी दाल सब्जी हमारा एक मिला हुआ व्यंजन है।
हम्म।
कुछ डालमा, भात और डालमा, ये हमारी लोगों की अति प्रिय खाना है।
हम्म।
मीठा को लेकर झगड़ा हो ही नहीं सकता, मीठा तो मीठा ही है।
हाँ।
तो वही तो सब देखो, मनुष्य कभी-कभी अपने आइडेंटिटी को लेके कभी-कभी थोड़ा ज़्यादा आग्रही हो जाता है। मैं जोर से नहीं बोलता हूँ, उसके अर्थ ये नहीं कि मैं मेरे परिचय के बारे में कॉन्शियस नहीं हूँ।
<laughs>
मैं आपको दो तीन घटना बताता हूँ।
हम्म।
आप जानते हैं भारत में भाषा आधारित राज्य, भाषा आधारित राज्य ये कहाँ का कल्पना है?
हम्म। हम्म।
बीसवीं सदी के प्रारंभ से, माने उन्नीस सौ दो तीन से ये आंदोलन उड़ीसा में शुरू हुआ कि हमारी भाषा को एक अलग प्रशासनिक इकाई भाषा भाषी इलाका को बनाया जाए। उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ छत्तीस में अंग्रेज पीरियड में भी उड़ीसा पहला भारत की भाष-, भाषा आधारित लिंग्विस्टिक बेस्ड स्टेट है, जिसको सरदार पटेल जी ने बाद में फिफ्टीज़ में नेशनल पॉलिसी बनाया।
हम्म।
उड़ीसा पहला नंबर है। उड़ीसा में अभी महात्मा गांधी जी की दो आंदोलन देश को नई जागृति दिया, स्वदेशी आंदोलन और लवण सत्याग्रह।
हम्म।
ये महात्मा गांधी जी जिस विचार को, गांधी जी ने क्या क्या आखिर इस प्रकार के अनेकों विचारों को लेकर आर्टिकुलेट किए, वो विचार तो उड़ीसा से आया था।
या। हम्म।
आप जानते हैं उड़ीसा की एक बहुत, अ, मूर्धन्य व्यक्ति भीमो भोई ट्राइबल थे, आंखों से नहीं दिखने वाले थे, अंध थे, इसलिए अंध कंध कवि भीमो भोई कहा जाता है।
हम्म।
उन्होंने एक कविता लिखा था, जो कहाँ लिखा गया अभी यूएन में उद्धृत है, यूएन में उसको कोट करके लिखा गया है। Let my life go to hell, this universe should come up. मो जीवन पछे नरके पड़ी था, जगत तो उद्धार हो। हमें <coughs> उड़िया को जगन्नाथ जी है, आइडेंटिटी हमारा हुई है, उनकी प्रसाद हमारी कुजिन है।
वही है, हाँ। हाँ।
हम कोई बहुत, मैं फिर कहता हूँ, कोई बहुत जोर से कहना, अ, ये कोई आई-, मैं, मैं, ये नहीं मान, ये शायद ये कोई हम नहीं मानता हूँ कि भारत इसमें और उड़ीसा एक कई मामलों में एक, आप जो साड़ी पहने उड़ीसा का है, तो आपने मेरे को रिकॉग्नाइज किया, मैं आभारी हूँ आपको, इसलिए ऐसा नहीं है।
हाँ। ये आपका कल्चरल आइडेंटिटी है। हाँ। हाँ, <laughs> दैट्स ट्रू. या। <laughs>
और उड़िया एक स्वाभिमानी जाति है।